जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, भारत आगे बढ़ रहा है। आज के समय में विश्व में अगर कोई कंट्री हो जो सबसे फास्ट ग्रो कर रही हो तो वो भारत है। और दोस्तों, आगे भी भारत की इकोनॉमी तो ग्रो करती ही रहेगी। दोस्तों, भारत सरकार का लक्ष्य है 2027 तक 5 ट्रिलियन यूएसडी की इकोनॉमी का और 25 सालों में 30 ट्रिलियन यूएसडी की इकोनॉमी बनने का। तो दोस्तों, यहां से तो भारत बढ़ेगा और इस ग्रोथ में सबसे ज्यादा अगर कोई सेगमेंट योगदान देगा तो वो है manufacturing sector. Make in India, दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ी थीम आने वाले समय के अंदर बनने वाली है। ऑलरेडी मेक इन इंडिया के थीम के अंतर्गत कई प्रकार के अगर आप देखें तो मैन्युफैक्चरिंग भारत में हो रहे हैं और ये आगे भी बढ़ने वाले हैं। एक एग्जाम्पल के बारे में चर्चा करें तो आईफोन मैन्युफैक्चरिंग। दोस्तों, एप्पल भारत में अपना अगर आप देखें करंटली ग्लोबल सप्लाई का 12% आईफोन आज भारत में मैन्युफैक्चर कर रहा है और 2-3 सालों में ये 12% बढ़ के 25% भी हो जाएगा। तो दोस्तों, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल हो गया, और भी कई सारी बड़ी-बड़ी ग्लोबल कंपनियां आने वाले समय के अंदर भारत में ही अपना मैन्युफैक्चरिंग करेगी। तो दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत ही बड़ी थीम आने वाले समय के अंदर भारत में बनने वाली है। तो इसके बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे। और दोस्तों, HDFC Mutual Fund जो भारत का एक सबसे बड़ा Mutual Fund है, वो मैन्युफैक्चरिंग का एक नया फंड लेके आ रहा है, तो उसके बारे में भी वीडियो के सेकंड पार्ट में चर्चा करेंगे। तो मैं अनुरोध करूंगा आप सभी से कि इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए। दोस्तों, भारत की ग्रोथ की बात है और भारत की ग्रोथ के साथ-साथ आपके पैसों की भी ग्रोथ की बात है, तो वीडियो को पूरा देखना बनता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, परिवारजनों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, अभी भी भारत का 70% वेल्थ फिक्स असेट में रखा हुआ है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेल्थ बढ़े और आपके परिवारजन और आपके दोस्तों की वेल्थ बढ़े तो इक्विटी में निवेश करना जरूरी है। यहां से भी आने वाले समय के अंदर इक्विटी आपको अच्छा रिटर्न बना के देगी और इस फंड के माध्यम से भी आप आने वाले समय के अंदर भारत की ग्रोथ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, यहां से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर मल्टीफोल्ड ग्रोथ की तैयारी में है। क्यों? तो इसके कई सारे इनेबलर हैं। सबसे पहले अपॉर्चुनिटी। दोस्तों, भारत में डोमेस्टिक ही इतना बड़ा मार्केट है कि बाहर आपको देखने की भी जरूरत नहीं है। कई प्रकार के जो प्रोडक्ट है उनका कंजम्पशन डोमेस्टिक मार्केट में ही हो सकता है और बड़ी-बड़ी कंपनियां भी ये समझती है। 144 करोड़ की यंग आबादी सबसे बड़ा ग्रोथ का ड्राइवर है आपके मैन्युफैक्चरिंग के अपॉर्चुनिटी का।
उसके बाद कैपेबिलिटी। दोस्तों अपॉर्चुनिटी के साथ साथ अब कैपेबिलिटी भी आ रही है। हमारा जो वर्कफोर्स है वो स्किल वर्कफोर्स है और विश्व में सबसे ज़्यादा इंग्लिश बोलने वाला भी वर्कफोर्स भारत के अंदर है और आगे ये और भी बढ़ने वाला है। यंग पॉपुलेशन मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। इसके अलावा अगर आप देखें इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट भी अब आ रहा है और कई प्रकार के अगर आप देखें तो एनवायरमेंटल सपोर्ट भी अब मिल रहा है जो आपका मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ में बड़ा योगदान देता है। आप जानते हैं तकरीबन 10 साल पहले PLI scheme, production link incentive scheme launch की गई थी और उसके अंतर्गत कई सारे नए नए सेक्टर को पीएलआई बेनिफिट दिया जा रहा है। आत्मनिर्भर भारत, डिफेंस सेक्टर में भारत जो एक्सपोर्ट नहीं करता था 10 साल पहले, आज कई सारे डिफेंस के प्रोडक्ट भारत एक्सपोर्ट भी कर रहा है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन रही है। इसके अलावा अगर आप देखें चाइना प्लस वन, चाइना से कई बड़ी-बड़ी कंपनियां दूसरे कंट्री की तरफ अपना मैन्युफैक्चरिंग शिफ्ट कर रहे हैं। उसके कई सारे रीजन है, उस पर अलग डिस्कशन कर सकते हैं। और इसका अगर आप देखें लो कॉस्ट एडवांटेज भी भारत में है। तो यही ये कई सारे एनवायरमेंटल फैक्टर हैं जो भारत का जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसके ग्रोथ को इनेबल कर रहे हैं। तो दोस्तों ये बेसिक हो गया। अब डिटेल में समझते हैं क्यों यहां से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आगे भी बड़ा ग्रोथ दिखाता रहेगा। दोस्तों थोड़ा वीडियो बड़ा रहेगा तो मैं अनुरोध करूंगा बिना स्किप किए वीडियो को जरूर आप देखिए। दोस्तों सबसे पहले पॉपुलेशन एडवांटेज, भारत की आबादी और चाइना की आबादी का ग्राफ आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये पॉपुलेशन पिरामिड इसे कहते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं पॉपुलेशन पिरामिड, तो चाइना का पॉपुलेशन पिरामिड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जिनकी आयु 40 साल, 50 साल, 55 साल से ऊपर की है, ऐसे संख्या के लोग अब चाइना में धीरे-धीरे बढ़ते जा रहे हैं। इसके भी रीज़न है, चाइना ने नाइनटीन एटीज़ में अगर आप देखें वन चाइल्ड पॉलिसी इंप्लीमेंट की थी और उसके कारण उनको अब भुगतना पड़ रहा है कि अब उनके यंग पॉपुलेशन कम है और जिनकी एज ज़्यादा है वो पॉपुलेशन ज़्यादा है और आगे और भी ज़्यादा होने वाली है। जिसके सामने आप भारत का पिरामिड देखिए तो ये अगर आप देखिए आपको एक सिमेट्रिक पिरामिड दिखेगा। भारत में अगर आप देखिए बेस में बहुत ही बड़ी संख्या है, मतलब कि छोटे यंग बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है। तो भारत की एवरेज आयु करंटली अगर आप देखें 28-29 ईयर के आसपास की है, जिसके सामने चाइना की अगर आप देखें तकरीबन 39 ईयर की पहुंच चुकी है। और यहाँ से आने वाले 15-20 सालों के अंदर चाइना की ज़्यादातर आबादी रिटायरमेंट एज के ऊपर पहुंच जाएगी। तो ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए इनेबल नहीं होता है। तो वहाँ से अभी से ही कंपनियां नया प्लान बना रही है कि कहाँ पे वो अपना नया मैन्युफैक्चरिंग हब बनाए, ताकि वो अगर आप देखें बड़े स्केल पे लो कॉस्ट मैन्युफैक्चरिंग कर पाए।
दोस्तों 2045 तक 30 से 60 साल की आयु के ब्रैकेट में वर्कफोर्स जो होती है, जिसे हम कहते हैं मेजर वर्कफोर्स, इस आयु के ब्रैकेट में आती है, तो उसमें भारत 2045 तक तकरीबन आप देखेंगे तो 15 करोड़ नए अगर आप देखें लोग ऐड करेगा, जिसके सामने चाइना इसी समय के अंतराल में तकरीबन 12 करोड़ अपने वर्कफोर्स अगर आप देखें इस आयु के ब्रैकेट से अगर आप देखें लूज करेगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज चाइना के सामने है। तो इसके कारण आने वाले समय के अंदर भारत की तरफ मैन्युफैक्चरिंग अगर आप देखें और भी ज़्यादा बढ़ेगी। उसके बाद दोस्तों दूसरा फैक्टर आता है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। दोस्तों पिछले कुछ सालों के अंदर भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट आया है और ये एक बहुत बड़ा इनेबलर होता है कई सारे इंडस्ट्री के लिए। पोर्ट कैपेसिटी भारत में अगर आप देखें पिछले कुछ सालों के अंदर तकरीबन 2 गुना से ज़्यादा बढ़ी है। तो पोर्ट एक एक्सपोर्ट का मेजर अगर आप देखें हब होते हैं, तो अगर कैपेसिटी अच्छी रहेगी तो आप एक्सपोर्ट मार्केट को अच्छी तरीके से कैटर कर पाएंगे। रेलवे, तो अगर आप भारत में तकरीबन 85% रेलवे अब इलेक्ट्रीफाई हो चुका है। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर भी तैयार किए गए हैं ताकि अगर आप देखें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को अगर आप देखें बहुत ही ईजिली लॉजिस्टिक सपोर्ट मिल पाए। रोड्स अगर आप देखें डेली बेसिस पे भारत में तकरीबन 20 किलोमीटर हाईवे अगर आप देखें कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। पिछले कुछ सालों के अंदर भारत में अगर आप देखें नेशनल हाईवे के अगर आप देखें लेंथ और बढ़ी है, तकरीबन 1.5 लाख किलोमीटर का नेशनल हाईवे नेटवर्क भारत में है। तो ये रोड्स पे अगर आप देखें बड़ा इनेबलर होता है। इसके अगर आप देखें तो कई प्रकार के और भी स्टेप लिए गए हैं ताकि मैन्युफैक्चरिंग में, ट्रांसपोर्टेशन में अगर आप देखें आपका कॉस्ट कम जाए। ग्रीन एनर्जी सपोर्ट आ रहा है, कई प्रकार के अगर आप देखें ग्रीन एनर्जी प्लांट आ रहे हैं, तो ये आपका पावर कॉस्ट भी धीरे धीरे अगर आप देखें रिड्यूस करेगा और इलेक्ट्रिसिटी अगर आप देखें कंटिन्यूस प्रोवाइड करेगा। तो ये कुछ अगर आप देखें एनवायरमेंटल इनेबलर होते हैं जिसके कारण मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को सपोर्ट मिलता है। दोस्तों गवर्नमेंट के साइड से भी कई प्रकार के अगर आप देखें सपोर्ट दिए जा रहे हैं, जिसमें पीएलआई स्कीम के बारे में हमने चर्चा की, कई सारे सेक्टर को पीएलआई स्कीम दी गई है। आप डिटेल में आप चाहें तो ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं। इसके लग रहा है आप देखिए इंडिया स्टैक, यूपीआई आया, उसके साथ साथ आधार और जनधन, ये सब मिला के अगर आप देखें इसे इंडिया स्टैक कहते हैं। तो ये भी एक बहुत ही बड़ा डिजिटल इनेबलर है जो भारत के आबादी को अगर आप देखें डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर से अगर आप देखें ज्वाइंट करता है, और ये भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए और कंजम्पशन सेक्टर के लिए बहुत बड़ा अगर आप देखें एडवांटेज लाता है। पीएम गति शक्ति योजना रिसेंटली लॉन्च की गई, तो यहाँ पे लॉजिस्टिक सेक्टर में कई सारे अगर आप देखें काम किए जाएंगे ताकि अगर आप देखें यहाँ पे और भी ज़्यादा कॉस्ट एडवांटेज बन पाए। इंडस्ट्रियल कॉरिडोर भी तैयार किए जा रहे हैं ताकि अगर आप देखें डेडिकेटेड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को सपोर्ट मिल पाए। और भी कई सारे अगर आप देखें मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत की जैसी थीम भी चल, चल रही है, जिसमें खास करके डिफेंस सेक्टर में आने वाले समय के अंदर भी भारत में कंटिन्यूअसली अपॉर्चुनिटी बनी रहेगी। डिफेंस की बात की है तो दोस्तों एक साल तकरीबन 9-8 महीने पहले ही HDFC Mutual Fund ने ही डिफेंस का फंड लॉन्च किया था पिछले साल, तब हमने उस पर भी वीडियो बनाया था।
वो फंड तब से अब तक 75% रिटर्न डिलीवर कर चुका है। तो दोस्तों एचडीएफसी अच्छे टाइम पे ही अपने एनएफओ लेके आती है। दोस्तों चौथे फैक्टर की तरफ जाते हैं तो ये होता है कॉर्पोरेट बैलेंस शीट और कैपेसिटी। दोस्तों करंटली भारत के जो कॉर्पोरेट हैं वो अपने लोएस्ट लेवल के डेट पे बैठे हुए हैं। सबने अपने अगर आप देखें बैलेंस शीट को कोविड के बाद अगर आप देखें तो लीवरेज कम किया है सबने। करंटली 15 साल के लोएस्ट लीवरेज रेशियो पे है और कैपेसिटी यूटिलाइजेशन करंटली तकरीबन 75% के आसपास पहुंच चुका है। और जनरली कैपेसिटी यूटिलाइजेशन जब 70-80 के आसपास पहुंचता है तो कॉर्पोरेट करते हैं नया ग्रीनफील्ड या ब्राउनफील्ड एक्सपांशन। तो यहाँ से अब प्राइवेट सेक्टर से अगर आप देखें बड़ा एक कैपेक्स ड्रिवन भी अगर आप देखें ग्रोथ आ सकती है जो भी मैन्युफैक्चरिंग को और भी ज़्यादा इनेबल करेगा। दोस्तों तो ये हो गया क्यों मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में निवेश करना चाहिए। दोस्तों इस सेक्टर को समझ लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग बास्केट कितना बड़ा है उसके बारे में अब चर्चा करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग बास्केट में 11 अलग-अलग सेक्टर तकरीबन 66 इंडस्ट्री आती है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। ऑटो सेक्टर, ऑटो और ऑटो एंसरी, इसमें कई सारी कंपनियां आती है। इसके बाद electrical and electronics product, consumer durable, chemical, food and beverages. इसके अलावा अगर आप देखें building material, pharma, defence, industrial, textile, capital good, तो ये कई सारे सेक्टर आपके मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आते हैं। तो आप मान सकते हैं फाइनेंस और आईटी को अगर आप निकाल देते हैं तो बाकी सारे के सारे सेक्टर को आप मैन्युफैक्चरिंग में कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक बहुत ही डाइवर्सिफाइड सेक्टर रहेगा जिसमें ये फंड अपना निवेश करेगा। तो दोस्तों चर्चा करते हैं HDFC manufacturing fund के एनएफओ के बारे में। 26 अप्रैल से ये एनएफओ ओपन होने वाला है और 10 मई तक ये एनएफओ ओपन होगा, बंद रह, 10 मई तक ये ओपन रहेगा। दोस्तों हम अर्ली वीडियो क्यों बना रहे हैं, ताकि आपके पास समय हो कि अगर आपको निवेश करना हो तो आप अभी से ही अपने पैसे इकट्ठा शुरू कर ले, ताकि अगर आप देखें 26 जब ये एनएफओ ओपन होगा 26 अप्रैल को, तब आप इसमें अपना निवेश कर पाए। दोस्तों इसके इन्वेस्टमेंट अप्रोच के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले कोर पोर्टफोलियो, तकरीबन 80% पोर्टफोलियो जो थीम है उस पर आधारित रहेगा, मतलब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो कंपनियां हैं उसमें ही ये फंड अपना एटलीस्ट 80% पोर्टफोलियो रखेगा। बॉटम अप इन्वेस्टमेंट अप्रोच रहेगी, मतलब कि कंपनियों को सिलेक्ट किया जाएगा उनके फंडामेंटल बेसिस पे। फ्लेक्सी कैप पोर्टफोलियो रहेगा, large cap, mid cap, small cap, कहीं पे भी फंड अपना निवेश कर सकता है। दोस्तों 5 साल से ऊपर के टाइम फ्रेम के लिए ही आपको यहाँ पे निवेश करना है।
दोस्तों यहाँ से बड़ी अपॉर्चुनिटी अलग-अलग सेक्टर में बनी रहेगी। जो सेक्टर हमने चर्चा की बास्केट के अंदर, उसमें बड़ी सारी अपॉर्चुनिटी है। तो सबसे पहले चर्चा करें उसके बारे में। एक्सपोर्ट मार्केट में बड़ी अपॉर्चुनिटी कई सारे सेक्टर के लिए बन रही है। केमिकल सेक्टर, ये एक रिपोर्ट से डेटा हमने इकट्ठा किया है। केमिकल सेक्टर यहाँ से पाँच सालों में तकरीबन ट्वेंटी प्लस के सी ए जी आर से बढ़ सकता है एक्सपोर्ट मार्केट में। फार्मा भारत सबसे बड़ा फार्मा एक्सपोर्टर भी है और यहाँ से सोलह से अठारह परसेंट के सी ए जी आर से फार्मा सेक्टर में भी आने वाले समय के अंदर एक्सपोर्ट में ग्रोथ आ सकती है। मशीनरी इक्विपमेंट, तो यहाँ पे अठारह से ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ आ सकती है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट जो ई एम एस आप कहते हैं, ये तो सबसे फास्ट ग्रोइंग सेक्टर बन चुका है भारत में। थर्टी फाइव परसेंट के सी ए जी आर का एक्सपोर्ट ग्रोथ यहाँ पे उम्मीद की जा रही है। ऑटो सेक्टर में पंद्रह से अठारह प्रतिशत, टेक्सटाइल सेक्टर में तेरह से सोलह परसेंट की ग्रोथ की उम्मीद आने वाले पाँच सालों में कर सकते हैं। तो पाँच साल के लिए अगर आप देखें कई सारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए बड़ी एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटी बन रही है, जिसमें ये फंड भी पार्टिसिपेट करेगा। दोस्तों बड़ा इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स है। इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स का डेटा आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। तकरीबन छह सौ नब्बे कंपनियां हैं जिनका मार्केट कैप हजार करोड़ से ऊपर का, और कई नई नई कंपनियां आईपीओ के माध्यम से भी फ्यूचर में आएगी जो इसमें ऐड हो सकती है। एक सौ चौवन लाख करोड़ का एड्रेसेबल मार्केट है जहां पे ये फंड अपना निवेश करेगा। लिस्टेड यूनिवर्स के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों मेजर सेक्टर यहाँ पे कौन-कौन से हैं, तो कैपिटल गुड्स सेक्टर, यहाँ पे एक सौ नब्बे कंपनियां हैं, कई सारी स्मॉल कैप कंपनियां इस सेक्टर में आती है, तो ये भी एक मेजर रीजन है। कई सारे जो दूसरे फ्लेक्सी कैप फंड है वो जो लार्ज कैप ओरिएंटेड होते हैं, तो उसमें ये सारी कैपिटल गुड कंपनियां मिस हो जाती है, क्योंकि जनरली ये कंपनियां स्मॉल कैप कंपनियां होती है। बारह ऑयल एंड गैस की कंपनियां हैं, इसमें जनरली लार्ज कैप कंपनियां आती है। ऑटो एंसिलरी और ऑटो में अगर आप देखें सेवेंटी टू कंपनियां हैं, और भी कई सारे सेक्टर आते हैं इस बास्केट के अंदर। हेल्थ केयर आएगा आपका, अगर आप देखें पावर आएगा, मशीनरी आएगा, और भी कई सारे सेक्टर हैं, आप डेटा देख रहे हैं। दोस्तों लार्ज कैप सेगमेंट में तैंतालीस कंपनियां हैं, मिड कैप में छिहत्तर कंपनियां हैं और स्मॉल कैप में पाँच सौ बहत्तर कंपनियां हैं। तो ये इस फंड का इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स है, जिसमें से फंड अपने इन्वेस्टमेंट अप्रोच के हिसाब से तकरीबन चालीस से साठ कंपनियों का एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो तैयार करेगा। दोस्तों ये कुछ सेक्टर तो ऑलरेडी है, नए सेक्टर भी उभर के आ रहे हैं। रिसेंटली आपने न्यूज में सुना होगा कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डालने जा रहा है टाटा सेमीकंडक्टर के लिए। गुजरात में और असम में अगर आप देखें इनको लैंड दी गई है, तीन सेमीकंडक्टर प्लांट आने वाले समय के अंदर आ जाएंगे। तकरीबन तीन साल में ये प्लांट शुरू हो जाएंगे। ऑलरेडी टाटा ने तो मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर भी दिया है गुजरात के अंदर, तो तीन सेमीकंडक्टर प्लांट आ रहे हैं। और दोस्तों सेमीकंडक्टर के प्लांट के साथ साथ उसके रिलेटेड भी कई सारे यूनिट तैयार होंगे। तो गवर्नमेंट के हिसाब से सौ ऐसे यूनिट आने वाले पाँच साल में सेमीकंडक्टर और उसके रिलेटेड प्रोडक्ट के लिए भारत में बन जाएंगे। तो ये एक नया सेक्टर उभर के आ सकता है जो मैन्युफैक्चरिंग का ही पार्ट रहेगा। डिफेंस एक्सपोर्ट में भी कई सारी कंपनियां उभर के आ रही है, प्राइवेट और पब्लिक मार्केट में भी कुछ कंपनियां रिसेंटली लिस्ट हुई है। हाइड्रोजन इकोनॉमी, यहाँ पे भी अगर आप देखें बड़ा काम हो रहा है और धीरे धीरे यहाँ पे भी नए नए कंपनियां नए नए बिजनेस खड़े होंगे, ये भी मैन्युफैक्चरिंग का भी पार्ट है।
आपने सुना होगा टेस्ला भारत में अपने प्लांट को लगाने की तैयारी कर रहा है। वो करंटली अगर आप देखें कहाँ पे प्लांट लाना है उसकी तैयारी कर रहा है। तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग ये भी एक बड़ा बास्केट है जहाँ पे फ्यूचर में और भी सारे अगर आप देखें नई नई कंपनियां उभर के आएगी, तो मैन्युफैक्चरिंग में और भी कई नए नए अगर आप देखें सेक्टर ऐड हो सकते हैं जिसमें ये फंड भी पार्टिसिपेट कर सकता है। तो दोस्तों HDFC MANUFACTURING FUND, ये फंड 26 अप्रैल से ओपन हो रहा है, ओपन एंडेड फंड है, इसमें आप कभी भी निवेश कर सकते हैं, एनएफओ के बाद भी निवेश कर सकते हैं, एसआईपी कर सकते हैं, लमसम कर सकते हैं, एसटीपी के माध्यम से भी इस फंड में आप निवेश कर सकते हैं। राकेश सेठिया इस फंड के फंड मैनेजर हैं जिनके पास तकरीबन 19 साल का अनुभव है, सीएफए चार्टर होल्डर भी हैं ये। दोस्तों जनरली इस फंड में अगर आपको निवेश करना है, 5 साल से ऊपर का टाइम फ्रेम अगर आपके पास हो तो ही निवेश कीजिएगा। ये एक सेक्टोरल थीमेटिक फंड है, manufacturing theme बेस्ड फंड है, बट डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रहेगा, तो आपका रिस्क थोड़ा हाई हो तो इसमें आप निवेश कीजिए। दोस्तों करंटली बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस सेक्टर के अंदर, जैसे हमने डिटेल में चर्चा की, तो इस सेक्टर में आप डेफिनेटली अपना अलोकेशन दे सकते हैं। हम तो manufacturing fund कई सारे दूसरे फंड हाउस के भी पिछले कई सालों से रिकमेंड करते आ रहे हैं और इस फंड को भी हम रिकमेंड कर रहे हैं। अगर आपके पास बड़ा कैपिटल है, आप चाहते हैं मार्केट में पार्टिसिपेट करना, 5-10 साल का आपका व्यू पॉइंट है, तो इस फंड में आप वो कैपिटल डिप्लॉय कर सकते हैं। 50% लमसम कर दीजिए और बाकी का जो 50% आपका कैपिटल है उसको आप एसटीपी के माध्यम से धीरे धीरे डिप्लॉय कीजिए आने वाले 6 से 8 महीने के अंदर। तो दोस्तों अगर आपको इस फंड में निवेश करना है हमारे साथ तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हम कौन हैं? हम एक इंडिपेंडेंट Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर हैं, किसी भी कंपनी को हम रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। आपका जो रिक्वायरमेंट होगा उसके हिसाब से सूटेबल फंड हम आपको सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, कंटिन्यूस हमारा सपोर्ट भी रहेगा। और दोस्तों हम कई सारे कंपनियों पे इन हाउस रिसर्च भी करते हैं, तो वो भी एक एडवांटेज हम आपको प्रोवाइड करते हैं। तो हमारे साथ इस फंड में या किसी और फंड में निवेश करने के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे कॉल करें, मैसेज करें या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। दोस्तों भारत आगे बढ़ रहा है और आपको भी भारत की ग्रोथ में पार्टिसिपेट ज़रूर करना चाहिए। और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको भारत के इक्विटी मार्केट में Mutual Fund के माध्यम से निवेश करना ज़रूरी है। तो आप इस फंड के माध्यम से भारत के इकोनॉमिक ग्रोथ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अनुरोध रहेगा आप सभी से कि इस वीडियो को एटलीस्ट दो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए जो अभी भी Mutual Fund में या इक्विटी मार्केट में निवेश नहीं कर रहे हैं। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। और इसके साथ साथ अगर आपने यहाँ तक आके हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching. जय हिंद, जय महाकाल।